नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप उमीद करते हैं आप सभी स्वस्तोंगे दोस्तों आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए खास है जो आयरवेदिक इस्टूडेंट है या आयरवेदिक डॉक्टर से हैं या कोई भी आम आदमी जो आयरवेदिक प्रती अपनी रूची रखता है उसे जानना चाहता है उसे समझना चाहता है क्योंकि दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आयरवेदिक के एक इंपोर्टेंट रग जिसका नाम है गुडूची की या गिलोईजी से कहते हैं आज हम जानेंगे कि गुडूची घनवटी घर पर कैसे बनाए और इसके क्या-क्या योजी से क्या-क्या इसके इंपोर्टेंस है दोस्तों गुडूची मैनिस्पर्मेसी फैमिली से है और इसका प्रटैनिकल नेम टिनोस्पोर और पॉडिफोलिया है यह हर प्रकार के कि यह हमारे को हमारी इंटेलीजेंस पावर और मेमरी पावर को बहुत बढ़ाती है साथी साथ इसके कायकल बुड़ों के कारण यह हमारे शरीर को लंबा और स्वस्त जीवन देती है दोस्तों घिलोए से कापी सारे खतरनाग बिमारियां जैसे क्लोनिक पीवर, मलेस, अधिया भी ठीक होती है साथी साथ यह इसकी डिजीजे जॉंटिक्स, पाइल्स, हर डिजीजे में भी बहुत पाइद है दोस्तों इसकी मेडिसीनल प्रॉपर्टीज की वज़े से इसको संस्कृत में अमरीता भी खा गया है और आचारे भार प्रगार जी के अनुसार यह प्यूरिपायर, डिटॉक्सिफायर और इप्टिव डाइजेस्टिफ मेडिसीन जब हमारे डाइजेसिव सिस्टम में अनडाइजेस्टिट खोट के कारण कई सारे टॉक्सिन बन जाते हैं तो जिसको आइलवेट में आम दोश भी कहते हैं उससे यह गिलोई डाइजेस्ट करता है और इस टॉक्सिन को आगे चलके कहतरना बिमारिय बनाते हैं जैसे अर्थराइटिस, मलेस, गाउट जैसे बिमारिया बनाते हैं तो यह गिलोई उन बिमारियों को एक तो खतम करता है साथ यह साथ उनके मेनेजमेंट में भी वर्ट करता है आप ाप लोगोंने कही बार सुनना होगा कही लोगों का urine के लेवल बढ़ जाना है तो उसके लिए गिलोई घनवती चनप्रभावटी और पुनारबारिस्ट बिलोई गनवती और चॉन प्रभावटी की दोदोगोली ती सम्लाइज चोन अप उसको दिन में तीन बार खान यह लगातार तीन मंद करने से यूरीक एचिट लेवल आपका कम हो जाता है दोस्तों उमीद करते हैं आप लोग घिलोए को यूज़ करेंगे कि सारी लोग अपने घरों में मनीप्लांट लगा लेते हैं यहां जायद मनीप्लांट से कहीं किसी के घर में पैसा आता होगा तो आपको खुशाल जीवन अच्छा जीवन मिलेगा तो आइवेद को अपना ये बागी ये रहे सारे गिलोई के जोजिस और इसकी इंपोर्टेंस तो आगे हम देखेंगे वीडियो में कि गिलोई घनवटी घर पर कैसे बनाए तो आप ये वीडियो को पूरी देखेंगा दोस्तो गिलोई घनवटी बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाप गिलोई खटा कर लिया है आप देख लीजे गिलोई है ये और दूसरा गिलोई खटा करने के बाद हमें इससे सबसे पहले धोना पड़ेगा जो कि इसके उपर लगी गंदी की जो भी है वो सारी हट जाए उ ठीण जाए उपर तो दोस्तो आप देख रहे हैं ये गिलोई धुलकर और कट चुकी है इससे काट दिया गया है तो दोस्तो अभी इसे इमामदस्ते में कोट देंगे जो इजी रहेगा इमामदस्ते में कोटे काटते हैं तो दोस्तों अभी हम गिलोई कोटने वाले हैं इसके लिए इमाम दस्ता ले रखाए इसमें गिलोई लेकर हम इने अभी कूटेंगे इसलिए हम कूट रहे हैं जो कि गिलोई है थोड़ा थोड़ा फट जाए नहाँ ऱ लेपक रë टार कि इन अभी हम देरा झाले हैं जो झाले डाले है इसलिए बस्ता है कि को लेगे को बटने सेलिए हम दॉँे इस सेलिए कि आप देख गए हैं हमने इसे पूट लिया है इमाम दस्ते में क्रश कर लिया है पूरी तरीके से क्रश हो चुका है पड़ चुका ही देख लिए अब इसका हम क्वात बनाएंगे क्वात बनाने के लिए दोस्तों हमें सबसे पहले ना गुरू ची का वेट करना था तो हमने वेट कर चुके हैं यह चार किलो गुरू ची है इसके इसाफ से हमें चार गुना जादा पानी लेना है इसके चार गुना जादा पानी तो 16 लीटर पानी हमें इसके लिए चाहिए क्वाथ बनाने के लिए अगने पे हम इसे रखकर इसमें 16 लीटर पानी डालकर क्वाथ बनाएंगे जैसा मैंने बताय था हम ग्लोए को अब क्वास बना रहे हैं इसके क्वास के लिए हमें बताये सब्गे इतना ग्लोए लेंके कि इसके अचार पना पानी देखे रहे हैं इसके इसको ममें अगनी के रखिया था इसके अब ये वास की से तयार ही इसको हमें जब तक पुबाल नाएं जब तक इसका एक चौटाएग पानी ना बताएग नावेगे और आगे इसके प्रफियादो आगे तो दोस्तों आप जैसा की देख सकते हैं कि हमारा भी कवास तयार हो चुका है, अब हमें इस कवास को इसको चानना है, इस कपड़े से चानना है और इस पतीले में करना है, यह पानी एक चौथाई पानी शेश रह चुगा है इसको अब हमने चानना है इस कपड़े से तो आप देख सकते हैं अभी हम इस कवाद को चान रहे हैं दोस्तों इसे थोड़ा सावधानी पूर्वक चानिएगा क्योंकि अभी गरम भी है और आपके उपर गिर सकता है इसलिए थोड़ा सा सावधानी से इसे चान कर हम कपड़े से चान लेंगे दिरे-दिरे सारा इसके बाद हम इसका कलक बनाएंगे चुपात को हम अच्छी तरह चान लेंगे कपड़े से अच्छी है तरह चान लेगे जाओे से उत है बाल झाल का साथे जाओे को तरह भी है जाँ चान लेका पिरे गेड़ेंगे। कि जैसे कि आप देख रहे हैं हमने इस पार्ट को अग्ली के संबतर्ख में ए अब इसका what one हमें जो इस भार कष़्टी को शीन के संदर्ख में लब देगा हुसके बर्ऑत हमें जो इसका पार्ट है वो जो भी पानी है तो सारा उड़ जाएगा दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यह फल्वा टाइप बन चुका है और हमारा नीचे का फॉलिब बाठ हमें मिल रहा है आप यह सोच रहोंगे कि यह बहुत कम है अचली मैंने छोड़े पतीले में थोड़ा सा क्वाथ निकाल लिया था तो उसका यह गल्प बनाएं आप देख सकते हैं और बहुत अच्छी खुशू भी आ रही है आपको मैं बता नहीं सकता काफी अच्छी खुशू है यह बन चक अब इसकी हम वटी बना देए पिटा आप देख रहे हैं अब हमारी गुडूची खंवटी तयार हो चुकी है जो हमारा तल्क निकला था शन निकला था उससे हमने यह गुडूची खंवटी तमा ली है इसमें हमने फोड़ा गुडूची पाउडर भी मिलाया है जो कि यह थोड़ा सा ड्राय हो जाए और यह वटी की तरह स्यार हो जाए अब हम यूज करते हैं अंची में दोस्कों आप अपने जीवन में आयर्वेस टॉप नाएंगे और अपना जीवन खुशाल बनाएंगे थैंक यू